Hello friends, welcome to Exam Trainer YouTube channel. Exam Trainer YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज हम देखने वाले हैं भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों का ये आपका फोर्थ लेक्चर है। इससे पहले आप फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ज़रूर देख लें और ये आपका रेलवे एग्जाम के लिए बेस्ट होगा और इसके लिए जो है आप एन टी पी सी और ग्रुप डी के एग्ज़ाम के लिए आप इसे जो है इस वीडियो में जो है आपको जो है एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए बहुत ही हेल्प करेगा। तो आप प्लीज़ इस सीरीज़ को आप फर्स्ट लेक्चर से ज़रूर देखें, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और उसके बाद आप आए फोर्थ नंबर पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन की तरफ। और क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले प्लीज़ आप हमारे Exam Trainer यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस कर ले ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। और यदि आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास शेयर भी करें और जो भी आपको सुझाव देना है आप कमेंट के माध्यम से हम हमें जो है अपनी सुझाव दे सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। आपके सामने पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष दोनों रूप से प्रसिद्ध ऐतिहासिक इमारत जो उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी शहर में नहीं है? पहला ऑप्शन है बुलंद दरवाज़ा, सलीम चिश्ती की दरगाह, दीवाने खास और कुतुब शाही मकबरे। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number D है, कुतुब शाही मकबरे जो है उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी में नहीं है, लेकिन बाकी बुलंद दरवाज़ा, सलीम चिश्ती की दरगाह और दीवाने खास ये तीनों जो है उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी में है, लेकिन कुतुब शाही जो है मकबरे ये आपका फतेहपुर सीकरी में नहीं है। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं। तो डिटेल्स है कि फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश में स्थित है और इसका निर्माण मुगल बादशाह अकबर ने करवाया था और अकबर ने इसे अपनी राजधानी भी बनाया था। यहाँ स्थित स्थलों में दीवाने आम, दीवाने खास, बुलंद दरवाज़ा, पंचमहल, जोधाबाई का महल और पचीसी दरबार और बीरबल का निवास प्रमुख है। और कुतुब शाही मकबरे जो है फतेहपुर सीकरी में स्थित न होकर ये आंध्र प्रदेश के हैदराबाद में स्थित है। यानी कुतुब शाही मकबरा जो है कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश के हैदराबाद में स्थित है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सा इस समूह से संबंधित नहीं है? Buland Darwaza, Agra fort, gateway of India, Jodhabai का महल। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number C है, गेटवे ऑफ इंडिया जो है इस समूह से संबंधित नहीं है। अब क्यों नहीं संबंधित है, आइए देखते हैं। तो गेटवे ऑफ इंडिया जो है महाराष्ट्र के मुंबई शहर में स्थित है और यह किंग जॉर्ज पंचम और महारानी मेरी के मुंबई आगमन के अवसर पर उन्हें सम्मानित करने के लिए बनाया गया विशाल स्मारक था। और गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण जो है अपोलो बंदर पर कराया गया था। इसे ब्रिटिश वास्तुकार जॉर्ज विटेट ने डिजाइन किया था, जबकि बाकी जो है बुलंद दरवाज़ा, आगरा फोर्ट और जोधाबाई के महल का निर्माण अकबर ने करवाया था। हम ये कह सकते हैं कि ये मुगल काल की सारी चीज़ें हैं और ये अंग्रेज़ों द्वारा है और ये मुगलों द्वारा है, यानी कि अकबर ने करवाया था बुलंद दरवाज़ा, आगरा फोर्ट और जोधाबाई का महल। लेकिन ये जो आपका गेटवे ऑफ इंडिया ये जो है हम ये कह सकते हैं कि इन्होंने ये जो है आप अंग्रेज़ों द्वारा बनाई गई गेटवे ऑफ इंडिया है, ठीक है, जो कि मुंबई शहर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि दिल्ली का प्रसिद्ध लाल किला किसके शासन शासनकाल में बनवाया गया था? पहला ऑप्शन है नादिर शाह, औरंगजेब, जहांगीर, शाहजहां। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number D है, शाहजहां के शासनकाल में जो है लाल किला का निर्माण किया गया था। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं। तो डिटेल्स है आपके सामने कि मुगल शासक शाहजहां ने दिल्ली के प्रसिद्ध लाल किले का निर्माण जो है था और चतुर्भुज आकार का किला लाल बलुआ पत्थर से निर्मित होने के कारण लाल किले के नाम से प्रसिद्ध है और इस किले के पश्चिमी द्वार का नाम लाहौरी दरवाज़ा एवं दक्षिणी द्वार का नाम जो है दिल्ली दरवाज़ा रखा गया था। तो ये था इस प्रश्न का डिटेल्स। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल शासक ने ताजमहल बनवाया था? पहला ऑप्शन है शाहजहां, हुमायूं, जहांगीर, अकबर। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number A है, शाहजहां। इस क्वेश्चन का आंसर तो सभी लोग दे सकते हैं, यानी शाहजहां है। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं। तो डिटेल्स आपके सामने कि मुगल शासक शाहजहां ने ताजमहल बनवाया था और ताजमहल के निर्माण के लिए शाहजहां ने भारत, ईरान एवं मध्य एशिया से डिजाइनरों, इंजीनियरों एवं वास्तुकारों को एकत्र किया था और ताजमहल की वास्तुकला में भारतीय, ईरानी एवं मध्य एशियाई वास्तुकला का संतुलित समन्वय दिखाई पड़ता है। तो ये था इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि वह ऐतिहासिक जगह चुने जो ग्वालियर या के मध्य प्रदेश में नहीं है। जय विलास महल, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि, गोलकोंडा किला और तेली का मंदिर। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number C है, गोलकोंडा का किला जो है मध्य प्रदेश के ग्वालियर में नहीं है। बाकी सभी जय विलास महल, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि और तेली का मंदिर जो है ग्वालियर के मध्य ग्वालियर, मध्य प्रदेश के ग्वालियर में है, लेकिन गोलकोंडा का किला जो है इसमें ग्वालियर में नहीं है। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं। तो डिटेल्स आपके सामने कि गोलकोंडा किला हैदराबाद के पश्चिमी भाग में हुसैन सागर झील में लगभग 9 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और इस किले को कुतुब शाही वंश के शासकों ने बनवाया था और इस प्रकार गोलकोंडा किला ग्वालियर मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है, जबकि जय विलास महल, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि और तेली का मंदिर जो है कहाँ पर है? ग्वालियर मध्य प्रदेश में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत में पुर्तगालियों ने निम्न में से किस स्थान पर अपने पहले किले का निर्माण किया था? पहला ऑप्शन है कोचीन, गोवा, कराईकल, बेंगलोर। इस क्वेश्चन का right answer option number A, Cochin में जो है भारत में जो पुर्तगाली आए थे उन्होंने जो है सबसे पहले किले का निर्माण किया था कोचिन में। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो पुर्तगालियों ने भारत में प्रथम दुर्ग या किला, भारत में प्रथम यूरोपीय दुर्ग भी इसे कहते हैं, का निर्माण अल्फांसो द अल्बुकर्क द्वारा, अल्फांसो द अल्बुकर्क द्वारा 1503 ईस्वी में कोचिन में कराया गया था। तो ये था इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुर्तगाली व्यापारी गोवा की भूमि पर पहली बार किस नदी से, किस सदी में आए थे? पुर्तगाली व्यापारी जो गोवा की भूमि पर आए थे पहली बार किस सदी में आए थे? चौदहवीं में, पंद्रहवीं में, सोलहवीं में और सत्रहवीं में। तो ये आए थे सोलहवीं सदी में, यानी कि सोलह सौ ईस्वी पूर्व में जो सोलह सौ ईस्वी में जो है ये आए थे पुर्तगाली व्यापारी जो गोवा की भूमि पर आए थे वो पहली बार सोलहवीं सदी में आए थे। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो पुर्तगाली अल्फांसो द अल्बुकर्क ने 1510 ईस्वी में बीजापुरी शासक यूसुफ आदिल शाह को पराजित कर गोवा पर अधिकार कर लिया और गोवा को पुर्तगालियों ने अपनी सत्ता और संस्कृति के महत्वपूर्ण केंद्र के रूप में स्थापित किया। इससे स्पष्ट होता है कि पुर्तगाली व्यापारी गोवा की भूमि पर सोलहवीं सदी में आए थे। ठीक है, यह था इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1505 में भारत के पहले पुर्तगाली वायसराय द्वारा किस किले का निर्माण कराया गया था? पहला ऑप्शन है Saint Angelo fort, Saint Thomas fort, fort Emmanuel और फोर्ट सेंट डेविड। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number A है सेंट एंजेलो फोर्ट, यानी 1505 में भारत के पहले पुर्तगाली थे जो वायसराय द्वारा, पुर्तगाली वायसराय थे जिनके द्वारा किस किले का निर्माण कराया गया, तो ये है सेंट एंजेलो फोर्ट किले का निर्माण कराया गया था। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो डिटेल्स है कि 1505 ईस्वी में भारत के पहले पुर्तगाली वायसराय फ्रांसिस्को द अल्मीडा ने सेंट एंजेलो फोर्ट यानी केरल का निर्माण करवाया था और यह किला कन्नूर शहर में से तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस किले को कन्नूर कोट्टा या कन्नूर किले के नाम से भी जाना जाता है। तो ये था इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता जमाने से पहले भारत किससे बने मुलायम कपड़ों का निर्यात करता था? केवल सूती, केवल रेशम, केवल नायलॉन, सूती एवं रेशम दोनों। तो भारत जो है ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता जमने से पहले भारत जो है सूती एवं रेशम कपड़ों का निर्यात करता था। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता जमाने से पहले भारत की सूती एवं रेशम से बने मुलायम कपड़ों का निर्यात करता था। तो ये था इस प्रश्न का डिटेल्स, यानी ऑप्शन नंबर डी सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
अंग्रेजी यानी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने खुद को भारत में किसके द्वारा किस समय जो है स्थापित किया? 1600 से 1612 ईस्वी, 1641 से 1645, 1701 से 1710 और 1721 से 1728। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था ऑप्शन नंबर ए था, 1600 से 1612 तक जो है अंग्रेजों ने ईस्ट इंडिया कंपनी को खुद को भारत में के दौरान जो है स्थापित किया था। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो डिटेल्स आपके सामने कि पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में इंग्लैंड के एक मर्चेंट एडवेंचर्स नामक दल ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी अथवा the governor and company of merchants trading into the East Indies की स्थापना इकतीस दिसंबर 1600 में ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ ने इसे पूर्व के साथ व्यापार करने के लिए पंद्रह वर्षों के लिए अधिकार पत्र प्रदान किया। और जहांगीर के शासनकाल में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सर्वप्रथम मसूलीपट्टनम अथवा मछलीपट्टनम में एक अस्थायी कारखाना स्थापित किया और 1613 ईस्वी में अंग्रेजों ने प्रथम अस्थायी कारखाना सूरत में स्थापित किया था। तो यह था इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अपने नियंत्रण को बढ़ाने हेतु ब्रिटिश और भारतीयों के बीच कई युद्ध लड़े गए, परंतु निम्नलिखित में से एक युद्ध उसमें से शामिल नहीं है। Anglo Maratha, Anglo Sikh, Anglo Mysore और एंग्लो बंगला। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number D है, एंग्लो बंगला जो है अपने जो है भारतीय और भारत में नियंत्रण बढ़ाए हैं तो ब्रिटिश और भारतीयों के बीच कई युद्ध लड़े गए जिनमें जो है एंग्लो बंगला नहीं है। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो ब्रिटिश भारतीयों के बीच एंग्लो बंगला युद्ध नहीं लड़ा गया था। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध 1775 से बयासी ईस्वी और द्वितीय आंग्ल मराठा 1803 से छः तक और प्रथम आंग्ल सिख युद्ध 1845 से छियालीस तथा द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध 1848 से उनचास में हुआ था। और इसके अलावा अंग्रेज और मैसूर शासकों के मध्य चार युद्ध लड़े गए, जिसमें प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध है सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर, द्वितीय आंग्ल मैसूर अस्सी से चौरासी और तीसरा आंग्ल मैसूर है नब्बे से बानवे और चतुर्थ आंग्ल मैसूर है सत्रह सौ निन्यानवे तक। तो ये था इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि स्वर्ण मंदिर किस झील के किनारे पर स्थित है? स्वर्ण मंदिर जो है किस झील के किनारे पर स्थित है? अमृत सरोवर झील, गोल्डन झील, हरिके झील, सुखना झील। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number A है, अमृत सरोवर झील के किनारे जो है स्वर्ण मंदिर स्थित है। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो हरि मंदिर, स्वर्ण मंदिर जिसे साहिब भी कहते हैं, यह मंदिर अमृत सरोवर झील के मध्य में स्थित है। हरि मंदिर या स्वर्ण मंदिर जिसे साहिब भी कहते हैं, यह मंदिर अमृत सरोवर झील के मध्य में स्थित है और इसकी नींव पंद्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में गुरु अर्जुन देव ने लाहौर के एक सूफी संत साईं मियाँ मीर द्वारा रखवाई थी और सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव ने रखी थी। ये था इस प्रश्न का डिटेल्स। किसने यह मंदिर अमृत सरोवर झील, अमृत सरोवर झील के जो है किनारे स्थित है, स्वर्ण मंदिर या हरि मंदिर भी इसे कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, स्वर्ण मंदिर किस सरोवर के मध्य स्थित है? आनंद सरोवर, सिख सरोवर, अमृत सरोवर और खाली सरोवर। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number C है, अमृत सरोवर, अभी हमने पढ़ा। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं अमृत सरोवर यानी कि हरि मंदिर या इसे स्वर्ण मंदिर भी जिसे शाही भी कहते हैं, और यह मंदिर अमृत सरोवर झील के मध्य में स्थित है और इसकी नींव पंद्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में गुरु अर्जुन देव ने लाहौर के एक सूफी संत साईं मियाँ मीर द्वारा रखवाई थी और सिखों के ये पांचवें गुरु थे अर्जुन देव। तो ये था इस प्रश्न का डिटेल्स। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास इसे शेयर भी। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास शेयर भी करें और जो भी आपको सुझाव देना आप कमेंट के माध्यम से हमें सुझाव दे सकते हैं। तो please exam trainer YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर ले ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, ऑल the best.